इधर रामबन जिले के सरकारी हाई स्कूल डोली गाम में भी राश्ट्रे बाल स्वास्त कारिक्रम के अंतरगत चिकित सशिवेर वा स्क्रीनिंग कैम्प लगाया गया कैम्प डिस्ट्रिक हेल्थ सोसाइटी द्वारा शिक्षा विभाग वा आईसीडियस विभाग के सहयोग से आयोजित हुआ जिसका उद्घाटन बनीहाल के विधायक वकार रुसूल वानी द्वारा किया गया इसमसर पर जिला आयुक तारिक हुसेन गनईव वस्वास्त विभाग के आलादी कारी भी उपस्तित रहे कैम्प के दौरान 18 वर्ष तक के बच्चों की स्वास्त के जांच की गई और उन्हें मुफ्तवाईयां भी वित्रित की गई कैम्प का मुख्य उद्धेश बच्चों को जान लेवा शारेरिक बेमारियों के प्रति जागरूप करना था ताकि उनकी कीमती जान बचाई जा सके अनरहम का जो कारिकरम है ये और बहुत ही काम्याब ये रहां बाल स्वास्तिक कारिकरम है किसी बच्चे को बड़ी बिमारी का खद्शा निकला तो उसको इलाज के लिए पैसे भी दिये जाएंगे उसका प्रापर इलाज किया जाएगा उसका प्रापर चेक अप किया जाए और बड़ी से बड़ी बिमारी से बच सकी रांगनवारी सेंटरों में भी धिन दे। उन पारी अलाकों में जाना होगा। इतारा साल तक बच्चे हैं, उन में अगर किसी वज़े से कोई डिजीज या कोई डिफेक्ट या कोई डिसेबिलीटी, कोई डिफिशेंसी, कोई भी चीज रह गई हो किसी लेवल पे, तो इसको हम डिटक्ट करके, या तो अगर इमिजेट ट्रीटमेंट अवेलेबल हो तो इ बड़े हस्पितालों में, स्कीम बहुत अच्छी है, बिल्खुस इस अलागे के लिए, ये उनके लिए भी है जो डॉप आउट्स हो, या उनके लिए भी है जो घर में कोई और काम कर रहे हैं, जो स्कूल नहीं आते हो, तो कहूंगा कि घर घर जाके भी आपको ये आपको का नी चाहिए